भैया हरो, आज एक कार्यक्रम में हमने आमंत्रित करो है पशु चिकित्सा विशेषज्ञ डॉक्टर बी के शर्मा जी को और बहुत महत्वपूर्ण एक विषय पे अपन चर्चा करने वाले हैं आज के कार्यक्रम में। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत स्वागत है Akashwani Sagar में। और पशुपालक जो है, ऐसी गैयें पालत है डॉक्टर साहब अपने क्षेत्र में कि आधा लीटर पौआ भर दूध लगभग सुबह शाम में देत है और पशुपालन की कमजोर स्थिति ऐसे है कि अच्छे पशु, उन्नत पशु खरीदबे की आर्थिक स्थिति उनकी नहीं है। जे पशु खरीदबे में समर्थ नहीं रहे थे तो अबे जो आप एक भ्रूण प्रत्यारोपण कार्यक्रम आपको चल रहा है तो भ्रूण प्रत्यारोपण कार्यक्रम का है, कृत्रिम गर्भाधान और ये में का फर्क है और भ्रूण प्रत्यारोपण कार्यक्रम से कौन तरीके से लाभ पशुपालक भैया ले सकते हैं?
बहुत अच्छा प्रश्न है। सागर के लिए ये बड़ी सौभाग्य की बात है कि जो 10 जिले भ्रूण प्रत्यारोपण के लिए लिए थे उसमें सागर भी है और कार्य प्रारंभ भी हो चुका है।
जी। हम्म।
मैंने ये राष्ट्रीय गोकुल मिशन के अंतर्गत भ्रूण प्रत्यारोपण कार्यक्रम जो सागर में चल रहा है, हमारे पास 96 गाय का टारगेट है, जिसमें से हमने तिहत्तर को पूरा कर लिया गया है।
जी।
दो बैच में हमने गायों को सिलेक्शन किया है। देखिए, एक चीज मैं समझा दूं, कृत्रिम गर्भाधान जो सेक्स सॉर्टेड सीमन से होता है उसमें केवल फीमेल काफ मतलब बछिया ही पैदा होती है। इसी प्रकार लेकिन यदि आपके पास दो लीटर तीन लीटर की गाय है और आप ऐसा कई बार करेंगे तब जाके आप उसको अपग्रेड कर पाएंगे। जैसे आपकी तीन लीटर की गाय है, उसमें आपने उन्नत नस्ल का वीर्य डलवाया, कृत्रिम गर्भाधान फीमेल वाला कराया, तो अगली जो संतति आएगी वो पांच छह लीटर होगी।
जी। हम्म।
फिर वो बछिया जब बड़ी होगी फिर उसको आप इसी प्रकार कृत्रिम गर्भाधान कराएंगे तब वो आठ लीटर होगी।
अच्छा। जी।
ऐसे करते करते आपको दस वर्ष लगेंगे बीस लीटर वाली गाय तैयार करने में।
जी जी जी।
लेकिन साथियों, ये बड़ा ही प्रसन्नता का विषय है कि यहां पर सीधा सात दिन का फीमेल काफ बछिया आपकी एक दो लीटर वाली जो गाय है उसी में लाके रख दिया जाएगा और नौ महीने बाद जो बछिया पैदा होने वाली है वही बछिया आपको सीधा बीस लीटर जब वो बड़ी हो जाएगी सत्रह महीने में, फिर वो उसका गर्भाधान करेंगे, नौ माह और लगेंगे, मतलब आपको पैंतीस महीने में आपको वो बछिया मिलने वाली है जो बीस लीटर दूध से ज्यादा एक दिन में देने वाली है।
जी। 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 जी जी। जी जी। हम्म। जी।
जो काम हम कृत्रिम गर्भाधान से दस पंद्रह साल में हम उन्नति कर पाते, वो ठीक आपको डेढ़ वर्ष में वो हमें प्राप्त हो रही है, दो वर्ष।
जी। जी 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 जी।
तो ये बहुत ही तेज है। अच्छा, इसमें एक बहुत अच्छी बात यह है कि इसमें जो फीमेल काफ डाला जा रहा है, जिसको हम भ्रूण प्रत्यारोपण बोल रहे हैं, इसमें इक्कीस हजार रुपये का खर्च है, जिसमें साढ़े चौदह हजार रुपये मध्य प्रदेश सरकार सब्सिडी दे रही है और पांच हजार रुपये केंद्र के द्वारा इसमें सब्सिडी प्राप्त हो रही है।
हम्म। जी।
हमारे पशुपालक को केवल पंद्रह सौ रुपये खर्च करने हैं, वो भी तब जबकि वो प्रेगनेंसी की डायग्नोस करा लेगा, मतलब निश्चित रूप से उसके गाय के गर्भ में बच्चा बढ़ने लगेगा, तभी उससे पंद्रह सौ रुपये लिए जाएंगे।
जी।
तो डॉक्टर साहब, एक तो देखो जहां गैया की पांच छह पीढ़ी गुजरने के बाद जो फायदा हो रहा है वो बहुत जल्दी हो रहा है। दूसरी चीज जो खर्चा हो रहा है वो मध्य प्रदेश सरकार और केंद्र सरकार मिला के दे रही है, किसान को लगभग ना के बराबर खर्च पड़ रहा है।
जी जी
तो जा तो बहुत अच्छी बात है। दूसरी बात जा आत है कि किसान भैया बिन्ना हरे जो है देशी पे जोर देत है, तो जो भ्रूण प्रत्यारोपण कार्यक्रम है इनमें देशी गाय को भ्रूण जो है प्रत्यारोपित करो जात है का?
जी, बहुत अच्छा आपका प्रश्न है।
जी
सरकार अपनी मंशा पशुपालकों की ही मंशा के अनुरूप बनाए हुए है।
जी
यहाँ जो भ्रूण प्रत्यारोपण अभी चल रहा है वो केवल गिर और साहिवाल गाय का चल रहा है, जो कि देसी ही गाय हैं।
जी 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 बिल्कुल
इन्हीं के भ्रूण लाए जाएंगे, क्योंकि जब इन्हीं की क्षमता 20 लीटर से ज्यादा है तो हम हाइब्रिड पे क्यों जाएं, जर्सी एचएफ पे क्यों जाएं।
बिल्कुल बिल्कुल जी जी
आपकी यही जो साहिवाल और गिर गाय हैं, अभी हमने जो मंगाए हैं, जो भ्रूण तैयार करवाए हैं, वो लगभग 50 तो हैं आपके गिर के, बाकी 33 हैं साहिवाल के।
हम्म हम्म जी
इस प्रकार हमने भ्रूण मंगाए हैं। और ये कार्यक्रम आपको विश्वास दिलाने की बात है कि ये कार्यक्रम यहाँ सागर में शुरू हो चुका है। दो बैच बनाए गए थे।
अच्छा।
पहले बैच में हमने 43 तिरतालीस गायों का चयन किया है, जिसका सिंक्रोनाइजेशन किया जाता है।
हम्म
इसका मतलब यह है कि तिरतालीस गाय एक ही दिन में गर्मी पे आएंगी, क्योंकि जो बच्चा आपका जो चल रहा है हमारा, जो बाहर से आता है, जिसको कि हमको गुजरात और अहमदाबाद से ये बच्चा उसमें इंक्यूबेटर में चलता है और यहाँ तक आने में उसको बहुत समय लग जाता है।
हम्म अच्छा।
लगभग बाई एयर आएगा भोपाल, भोपाल से बाई रोड आएगा, तो पाँच घंटे उसमें खर्च हो जाते हैं। हमारे पास चार या पाँच घंटे बचते हैं कि हमें प्रत्यारोपण करना होता है।
जी जी
तो पशुपालकों से जो हमने सिलेक्ट किए हैं वो उसी दिन गर्मी पे आएंगे एक साथ, और उसी दिन उनका ट्रांसफर होना निश्चित होता है।
अच्छा अच्छा जी।
उसमें समय की बहुत ही हाँ बाध्यता रहती है।
बाध्यता है जी।
तो जैसे 43 पशु को हमने पहले दिन जो सिंक्रोनाइज का एक इंजेक्शन लगाया था वो 18 आठ को लगाया था।
अच्छा।
अगला इंजेक्शन जो 43 गायों में लगना है वो 29 आठ में लगना है, और 31 तारीख को वो सारी गाय गर्मी पर होंगी, 43 गाय।
अच्छा। हम्म हम्म जी।
जो गाय से बच्चा निकाला जा रहा है वो भी इसी के पैटर्न पे चल रही है, मतलब वो उस गाय की भी गर्मी पे आएगी 31 तारीख को।
हम्म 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 जी।
फिर सात दिन निकल जाने पर उसी छठवें दिन उस गाय से बच्चा निकाला जाएगा, 20-25 बच्चे दो तीन गायों में से, जो गाय की बहुत ज्यादा कीमत है उनसे वो निकाल के ले यहां लाया जाएगा और सात दिन बाद यहां पे प्रत्यारोपण कर दिया जाएगा, जिसकी पहली तारीख है सात नौ।
जी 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 हम्म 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 जी जी। सब
सात सितंबर को सागर में पहली बार भ्रूण प्रत्यारोपण होगा पहले बैच का, और अगले ही दिन अगले बैच का होगा।
जी जी। तो सबसे पहले तो डॉक्टर साहब आपके माध्यम से आपके विभाग को हम धन्यवाद देते हैं। किसान पशुपालक जो भैया बिन्ना रहे हैं उनको बहुत बधाई देते हैं ये योजना के लाने।
ये वाकई में कमाल की है।
जी
आपको एक चीज और यहां रोक कर बताना चाह रहा हूं, यदि किसी किसान के पास ऐसी पांच गाय हैं तो आप ये मान के चलिए कि किसान की मासिक आय डेढ़ लाख रुपए है।
जी जी जी।
ये मानिए आप, केवल पांच गाय मासिक आय डेढ़ लाख रुपए।
जी जी जी
यदि आपका खर्च पचास हजार भी जाता है पांच गायों को पालने में, तो आपकी एक लाख रुपए प्रति माह आय बनती है, जो कि बहुत ज्यादा है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो डॉक्टर साहब एक प्रश्न और दिमाग में आ रहा है कि जो गैये अपने इतने के किसान भैया बिन्ना है, पशुपालक जो पाले रहे थे, जो खर्च जो उनको ज़्यादा रहे थे, उत्पादन दुग्ध उत्पादन बिल्कुल कम रहे थे, उन गैयों को इस्तेमाल भी ये भ्रूण प्रत्यारोपण कार्यक्रम के लाने हो सका है?
बिल्कुल किया जा रहा है। मैंने यहाँ पे जो भ्रूण प्रत्यारोपण के लिए तिहत्तर गाय सेलेक्ट की हैं, उसमें सब देसी क्रॉस किसी भी ब्रीड की हो, केवल यह बहुत आवश्यक है, एक तो वो प्रेग्नेंट ना हो पहले से, दूसरा यह है कि उसका जो जननांग है या आपका जो प्रजनन क्षमता है वो बहुत अच्छी होना चाहिए।
जी। जी। जी जी बिल्कुल। हम्म। हम्म।
दूध चाहे आधा लीटर भी ना देती हो चलेगा, क्योंकि उससे दूध का कोई संबंध नहीं है।
जी।
जो बच्चा आ रहा है उसका बुल भी अलग है और माँ भी अलग है।
जी। जी जी।
इस गाय में जहां बच्चा प्रत्यारोपित किया जाएगा, इस गाय को उस बच्चे को केवल पालन पोषण करना है, इसका कोई भी गुण उसमें होगा ही नहीं।
हाँ। जी। जी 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 जी।
लेकिन लोग इसको ऐसा ना समझें कि अगर हमारे पास बांझ गाय है उसमें ये बछड़ा डलवा लें, तो ये उसका निराकरण नहीं है बांझपन का, ये बिल्कुल स्पष्ट है।
जी जी जी।
नहीं तो लोग कहें सर हमारी ये गाय बहुत रिपीट होती है, बच्चा फेंक देती है, ब्रुसेलोसिस है, इसको इसको ऐसा उपयोग कर सकते हैं। कम से कम प्रजनन क्षमता संबंधी कोई रोग ना हो और थोड़ा सा बॉडी स्कोर ठीक हो, बहुत ज्यादा कमजोर ना हो गाय, और कोई सी भी ब्रीड की गाय हो वो चल जाएगी।
हाँ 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 जी। जी।
इसमें अच्छा होगा कि दो चार महीने प्रेगनेंसी को हुए हों।
जी।
हाँ ये है बहुत ज्यादा पुरानी गाय इसमें हमने सिलेक्ट नहीं की है, क्योंकि ये आपको बता दें किसान भाइयों को कि आपसे ज्यादा रिस्क सरकार उठा रही है।
जी।
सरकार साढ़े उन्नीस हजार रुपए लगाए बैठी है, आपके केवल पंद्रह सौ रुपए लग रहे हैं, तो हमें सरकार का साथ देना है और पशु चिकित्सक जैसा जैसा आपको दिशा निर्देश दे दें वैसे ही आपको गाय को रखना है, गाय को इधर उधर ट्रांसपोर्टेशन नहीं करना है, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। जी जी।
लेकिन गाय में टैग लगा होना चाहिए और इनाफ पोर्टल पर उसकी एंट्री होना बहुत आवश्यक है। मतलब आपके जो गाय का टैग है वो आपके आधार कार्ड से लिंक होना आवश्यक है।
जी। तो डॉक्टर साहब यदि आज की ये बातचीत को सुन के हमारे कोई पशुपालक भैया हरे कार्यक्रम में रुचि दिखाते हैं, भ्रूण प्रत्यारोपण जो कार्यक्रम चल रहा है, तो उनको सबसे पहले का करने पड़े है, कौन से संपर्क करने पड़े?
आप अपनी निकटतम पशु चिकित्सालय में पहुंचिए, लेकिन करना यह होगा कि ऐसा ना हो, एक सर्किल होता है, आपको मैंने पहले ही बता दिया है कि ये लाइव जो बच्चा है, सात दिन का बच्चा, ये इतना समय जर्नी में लग जाता है, यहाँ हमें ट्रांसफर के लिए बहुत कम समय होता है, तो ऐसा ना करें, एक ही गांव से कुछ लोग तैयार हों, कम से कम 10 या 15 गाय सेलेक्ट करें, जिससे कि एक बार में सिलेक्शन ज्यादा हो।
हम्म। जी। जी।
यदि ऐसा हुआ कि एक गाय 10 किलोमीटर दूर है, फिर दूसरी गाय 5 किलोमीटर दूर है, तो हमें आने जाने में इतना समय लग जाएगा कि जो हमारा भ्रूण है या जो हमारा सात दिन का बच्चा है वो डेथ हो सकती है उसकी, क्योंकि वो इंक्यूबेटर में है, उसके पास समय कम है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म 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 हम्म। जी।
तो एक क्लस्टर बना के काम करें, एक गांव में 10-15 हम यही कर रहे हैं, जिससे कि हमारी टीम आएगी तो एक टीम दिन भर में 10 से 15 भ्रूण का प्रत्यारोपण कर पाती है।
बिल्कुल।
यदि हम जर्नी में समय लगा देंगे, दूर दूर गांव सेलेक्ट करेंगे तो मुश्किल होगी।
जी। जी।
आप निकटतम पशु चिकित्सालय में जाएं, जिला नोडल अधिकारी मैं स्वयं हूं, मैं निश्चित रूप से किसान के हित में काम करूंगा। और दूसरी बात यह है, आप 10 से 15 या 20 गाय ऐसी ले लें जो हेल्थ से बहुत अच्छी हों, उतनी ज्यादा कमजोर ना हो, दुग्ध उत्पादन क्षमता कुछ भी हो चलेगा।
जी।
तो आप निकटतम पशु चिकित्सालय में जाके आप सबसे पहले तो टैग लगवाइए, इनाफ पोर्टल पर उसको चढ़वाइए।
जी।
उसके बाद अगर नहीं भी चढ़ा है तो बाद में चढ़ा लेंगे, लेकिन आप पशु चिकित्सक से बात करेंगे तो निश्चित रूप से हम उन गायों को ले सकते हैं और ये सतत प्रक्रिया आगे चलती रहेगी।
जी।
मैं आपको बता दूं कि ये बहुत अच्छी बात है कि यदि आप एक लाख रुपए, दो लाख रुपए भी आज लेके चले तो किसी भी पशु बाजार में 20 लीटर से ज्यादा वाली गाय आप नहीं खरीद पाएंगे, उपलब्धता ही नहीं है।
जी। हम्म हम्म जी।
तो ये बहुत अच्छा ऑप्शन है। सागर में, बुंदेलखंड में दुग्ध उत्पादन क्षमता एकदम बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा उपाय है।
जी।
सभी लोग, किसान भाई, पशुपालक इसमें सहयोग करें।
जी। तो देखो भैया हरो, कितनी अच्छी योजना है कि आपकी जो आधा लीटर या पाव भर या बिल्कुल भी दूध नहीं देवे वाली गैया है, उससे एक ऐसी बछिया आप ले सकत हो जो सीधे आपको मतलब वो गैया की अगली पीढ़ी में आपको सीधो 20 लीटर दूध मिले। तो निश्चित रूप से भैया बहुत अच्छी योजना है। ये में आपको ज़्यादा खर्च नहीं है, डेढ़ हज़ार रुपया, बाकी उन्नीस साढ़े उन्नीस हज़ार रुपया जो है वो सरकार खर्चा वहन कर रही है। तो निश्चित रूप से भैया जब बहुत अच्छी योजना है, जब सरकार अपने लाने इतने अच्छे कदम उठा रही है तो निश्चित रूप से हमें आगे आके ऐसी योजनाओं को लाभ लाओ चाहिए। जय सभी पशुपालकों से आज की ये भेंट वार्ता के माध्यम से केबो है। और डॉक्टर साहब, आपने एक कार्यक्रम में आके हमारे किसान पशुपालक भैया हरों को इतनी अच्छी जानकारी दी, इतनी अच्छी योजना के बारे में बताओ, आपके लाने बहुत बहुत धन्यवाद।